महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में MVA और महायुति के लिए सरदर्द बने बागी नेताओं का मामला अभी शांत ही नहीं हुआ था कि अब उनके सामने एक और सरदर्द आ चुका है और वो सरदर्द है एक ही नाम के कई सारे उम्मीदवारों का। महाराष्ट्र की कई असेंबली सीट पर एक या दो नहीं बल्कि चार चार उम्मीदवार एक ही नाम के मैदान में हैं, जिसमें इंदापुर, वडगांव शेरी और कर्जत जामखेड जैसी हाई प्रोफाइल सीट्स भी शामिल हैं। कौन-कौन सी है ये सीटें और कौन-कौन से उम्मीदवारों के नामों के डुप्लीकेट इस चुनाव के मैदान में उतरे हैं, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं LokmatHindi और मेरा नाम है सोनू कनौजिया। महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए नॉमिनेशन वापस लेने का समय खत्म हो चुका है और इसी के साथ खत्म हुआ है MVA और महायुति का बगावत का टेंशन, लेकिन डुप्लीकेट नामों का टेंशन जो है वो अभी भी इन दोनों अलायंस का बना हुआ है। सबसे पहले बात करेंगे पुणे की हाई प्रोफाइल सीट इंदापुर की। पुणे जिले की इंदापुर विधानसभा सीट पर महायुति में शामिल अजीत पवार की अगुवाई वाली एनसीपी से दत्तात्रेय भरने और शरद पवार की अगुवाई वाली एनसीपी से हर्षवर्धन पाटिल मैदान में हैं। इस सीट पर हर्षवर्धन पाटिल नाम के दो और नेता निर्दलीय तौर पर मैदान में हैं। इतना ही नहीं, दत्तात्रेय भरने नाम का भी एक निर्दलीय मैदान में है। आपको बता दें कि कुछ ही वक्त पहले हर्षवर्धन पाटिल बीजेपी छोड़कर शरद पवार की एनसीपी में शामिल हुए हैं। अगली सीट है कर्जत जामखेड की। अहमदनगर की कर्जत जामखेड विधानसभा सीट पर बीजेपी से राम शिंदे और शरद पवार की एनसीपी से रोहित पवार मैदान में हैं। इस सीट पर रोहित पवार और राम शिंदे दोनों ही कैंडिडेट के नामों के दो-दो और उम्मीदवार मैदान में हैं, जिससे चुनाव में वोटर्स के बीच कंफ्यूजन होने की आशंका जताई जा रही है। अगली सीट है इस्लामपुर की। सांगली जिले की इस्लामपुर विधानसभा सीट पर एनसीपी एपी यानी कि अजीत पवार ने निशिकांत पाटिल और शरद पवार ने जयंत पाटिल को उम्मीदवार बनाया है। इस सीट पर निशिकांत पाटिल नाम वाले दो और जयंत पाटिल नाम वाले दो निर्दलीय उम्मीदवार भी मैदान में हैं। अगली सीट है तासगांव कवटे की। महाकाल सांगली जिले की तासगांव कवटे महाकाल विधानसभा सीट पर दोनों एनसीपी के बीच फाइट है। अजीत पवार ने संजय काका पाटिल और शरद पवार ने रोहित पाटिल को मैदान में उतारा है। इस सीट पर रोहित पाटिल नाम के तीन निर्दलीय उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं और संजय पाटिल नाम का एक नेता निर्दलीय तौर पर मैदान में उतरा हुआ है। अगली सीट है मुक्ताई नगर की। जलगांव जिले की मुक्ताई नगर विधानसभा सीट पर शिवसेना शिंदे गुट के चंद्रकांत पाटिल और एनसीपी शरद पवार गुट की रोहिणी एकनाथ खड़से के बीच मुकाबला है। इस सीट पर रोहिणी पंडित खड़से और रोहिणी गोकुल खड़से नाम की दो निर्दलीय उम्मीदवार भी मैदान में हैं। रोहिणी खड़से नाम वाली इन दोनों ही महिला उम्मीदवारों में से कोई भी मुक्ताई नगर का नहीं है, बल्कि जलगांव नगर का भी नहीं है। एक रोहिणी वाशिम जिले की है तो दूसरी अकोला से। इस सीट पर चंद्रकांत पाटिल नाम के भी दो निर्दलीय उम्मीदवार मैदान में हैं। अगली सीट है वडगांव शेरी की। पुणे जिले की वडगांव शेरी विधानसभा सीट पर अजित पवार के उम्मीदवार मौजूदा विधायक सुनील टिंगरे के खिलाफ शरद पवार ने बापू तुकाराम पाटारे को चुनावी मैदान में उतारा है। इस सीट पर बापू बबन पाटरे ने भी नामांकन भरा है। अगली सीट है पार्वती सीट की। पुणे जिले की पार्वती सीट पर महायुति की ओर से भारतीय जनता पार्टी ने माधुरी मिसाल और शरद पवार की अगुवाई वाली राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी ने अश्विनी कदम को मैदान में उतारा है। टफ फाइट वाली इस सीट पर अश्विनी कदम नाम के तीन तीन निर्दलीय उम्मीदवार मैदान में हैं। अगली सीट है दापोली की। रत्नागिरी जिले की दापोली विधानसभा सीट पर शिवसेना बनाम शिवसेना का मुकाबला है। एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाली शिवसेना ने योगेश कदम को टिकट दिया है, तो वहीं उद्धव ठाकरे की अगुवाई वाली शिवसेना यूबीटी से संजय कदम उम्मीदवार बनाए गए हैं। इस सीट पर योगेश कदम और संजय कदम दोनों ही नामों वाले दो दो निर्दलीय उम्मीदवार चुनावी मैदान में हैं। अगली सीट है कोरेगांव। सातारा जिले की कोरेगांव विधानसभा सीट पर एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाली शिवसेना से महेश संभाजी राजे शिंदे और एनसीपी शरद पवार के निशिकांत शिंदे के बीच फाइट है। इस सीट पर महेश नाम के तीन उम्मीदवार बतौर निर्दलीय मैदान में हैं। इनमें से दो निर्दलीय उम्मीदवार के नाम महेश माधव शिंदे और महेश सकाराम शिंदे है, जबकि एक उम्मीदवार का नाम महेश माधव कामले है। तो ये कुछ ऐसी सीटें हैं जहां पर एक ही नाम के कई सारे कैंडिडेट्स चुनावी मैदान में हैं और एक ही नाम के अलग-अलग कैंडिडेट्स होने की वजह से हो सकता है कि ये जो बड़ी पार्टियां हैं इन्हें नुकसान का सामना करना पड़े।